हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब बढ़िया ही होंगे। तो चलिए मैं स्वागत करता हूं आप सभी लोगों को यूट्यूब के अपने चैनल study advance Guru में। मैं अपने वीडियो में उन छात्रों को विशेष ध्यान में रखकर ही वीडियो को बनाता हूं जो छात्र छात्राएं पढ़ने लिखने व स्टडी से जुड़े हुए चीज़ों को समझने में बिल्कुल कमज़ोर होते हैं। मैं बेस्ट स्टडी के लिए बिल्कुल आसान भाषाओं का प्रयोग करके समझाने का पूरा कोशिश करके ही वीडियो को बनाता हूं, ताकि सभी स्टूडेंट उन्हें अच्छी तरह व बारीकी से समझ जाएं। तो फाइनली मैं नया बैच को प्रारंभ कर दिया हूं। आइए चैनल से जुड़ें और बढ़िया से बढ़िया अपना तैयारी करना शुरू कर दीजिए। अगर अब तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन की घंटी को भी दबा दीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो आप लोगों को दूं तो आपके पास सूचना सबसे पहले पहुंच जाए। तो अब आइए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो स्टूडेंट, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि बढ़िया ही होंगे। आज मैं फिर एक नया वीडियो लेकर आ चुका हूं। चैप्टर टू हमारा चल रहा है जो कि क्लास ट्वेल्थ यानी कक्षा बारह का है, जो कि चैप्टर का नाम pratilom trikonmitiy falan यानी inverse trigonometric function है। हमारा प्रश्नावली टू बी चल रहा है, जिसमें से प्रश्नावली टू ए के सारे क्वेश्चनों को सॉल्व करके मैं बता चुका हूँ। जिन्होंने अभी तक नहीं देखा जाकर देख लीजिए। प्लेलिस्ट में मैं वीडियो को सीक्वेंस वाइज से दे चुका हूँ, आप वहाँ जाकर वीडियो एक के बाद एक देख सकते हैं। मैं बुक डॉक्टर हरस्वरूप शर्मा की बुक से पढ़ा रहा हूँ, जो कि क्वेश्चन NCERT पर बेस है। मैं इसमें आज भाग चौथा लेकर आ गया हूँ, जो कि आज यह भाग चौथा है। मैं इसमें से पहला, दूसरा और तीसरा भाग ऑलरेडी बना के दे चुका हूँ। एक से सोलह तक के क्वेश्चनों को मैं इन तीन भागों में बनाकर दे चुका हूँ, जो कि आज ये भाग चौथा है। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई आपको वीडियो दूं तो सूचना आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। चलिए आए बिना टाइम को लॉस करते हुए हम आप आज के क्वेश्चन को देखते हैं।
चलिए आइए आज के सवाल को देखते हैं। सोलहवा नंबर सोलहवा नंबर का मैं पहला आपको बता दिया था, जिससे दूसरा आप लोगों को होमवर्क दिया था, जिसमें से कुछ लोगों को कमेंट आ रहा था, सर दूसरा नहीं आ रहा है। तो चलिए मैं जो लोग कर लिए हैं उनके लिए बेस्ट ऑफ लक, और जिन लोगों को नहीं आया है मैं उन्हें बता दे रहा हूँ, जो इसको हल कर लिए वो भी अपना इससे मैच करा लेना। चलिए आइए इसको हल करते हैं। यदि sine inverse x plus sine inverse y बराबर पाई बटे दो दिया हुआ है, तो हमें सिद्ध करना है sine inverse x plus sine inverse root में वन माइनस एक्स स्क्वायर के बराबर पाई बटे दो, हमें ये सिद्ध करना है। तो हम इसे हल करेंगे। तो हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है sine inverse x plus sine inverse y के बराबर पाई बटे दो, ये हमारा दिया हुआ है। तो हम जानते हैं एक फार्मूला होता है sine inverse x plus cos inverse x के बराबर पाई बटे दो। अगर हम इसको साइन के बराबर लेंगे तो हमारा हो जाएगा साइन इनवर्स एक्स बराबर पाई बटे के दो। कॉस को इधर ले आएंगे, प्लस है माइनस में हो जाएगा कॉस इनवर्स एक्स। अब हम क्या करेंगे, इसको साइन इनवर्स के बराबर जो मान लाए हैं उसको यहाँ पुट कर देंगे। कैसे, पाई बटे दो माइनस कॉस इनवर्स एक्स हमारा दिया है साइन इनवर्स वाई के बराबर पाई बटे के दो, ये सूत्र है हमारा। अब यहाँ देखिए ये प्लस में है, ये भी प्लस में, अगर एक इधर ले आएंगे माइनस में हो जाएगा, तो ये पाई बटे दो प्लस में है और माइनस पाई बटे दो है तो ये कट जाएगा, तो हमारा हो जाएगा साइन इनवर्स वाई के बराबर कॉस इनवर्स एक्स। हमने इस कॉस इनवर्स क्यों नहीं, क्योंकि ये माइनस में है, इधर जब पक्षांतर करेंगे यानी राइट की तरफ ले आएंगे तो हमारा हो जाएगा माइनस से प्लस में हो जाएगा, यानी साइन इनवर्स वाई बराबर कॉस इनवर्स एक्स हो जाएगा। तो हम इसको समीकरण पहला मान लेते हैं। अब हम यहाँ यदि हम x बराबर कॉस थीटा मान लेते हैं तो हमारा हो जाएगा थीटा बराबर कॉस इनवर्स एक्स। यदि हम x बराबर कॉस थीटा मान लेते हैं तो हमारा थीटा बराबर कॉस इनवर्स एक्स हो जाएगा। तब हम क्या करेंगे, अगर हम साइन थीटा के बराबर लेंगे तो one minus cos square theta हो जाएगा। कैसे? हमारा एक फार्मूला होता है साइन स्क्वायर थीटा बराबर वन माइनस के कॉस स्क्वायर थीटा। अगर स्क्वायर को हम हटाएंगे तो ये रूट में हो जाएगा, तो यहाँ हम लिख लिए। अब इसको हम क्या करेंगे, साइन थीटा बराबर वन माइनस कॉस थीटा बराबर हमारा क्या है, एक्स। तो हम यहाँ कॉस थीटा की जगह पे एक्स रखेंगे, यहाँ स्क्वायर लगा है तो यहाँ स्क्वायर लगा देंगे। अब उसके आगे क्या करेंगे, अब साइन को हम इधर जब ले आएंगे तो हमारा इनवर्स में हो जाएगा, यानी थीटा बराबर साइन इनवर्स वन माइनस के एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब हम इसको समीकरण सेकेंड मान लेते हैं। अब देखिए हमारा क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन में दिया है sine inverse x plus sine inverse y के बराबर पाई बटे के दो, ये हमारा दिया हुआ है, यहाँ लिख लेते हैं दिया है। अब हमने sine inverse x plus sine inverse y बराबर हमने क्या निकाला है, यहाँ देखिए समीकरण पहले में साइन इनवर्स वाई बराबर हम, तो हम साइन इनवर्स वाई की जगह पे कॉस इनवर्स एक्स लिख सकते हैं ना। तो चलिए आइए यहाँ लिख लेते हैं साइन इनवर्स एक्स प्लस इसके जगह पे हम कॉस इनवर्स एक्स लिख लेते हैं, पाई बटे के दो हो गए। अब यहाँ देखिए कॉस इनवर्स एक्स बराबर हमारा क्या निकला था, कॉस इनवर्स एक्स बराबर हमने क्या निकाला है, कॉस इनवर्स एक्स बराबर हमने थीटा निकाला है, तो कॉस इनवर्स की जगह पे हमें थीटा रख देना है। अब यहाँ देखिए sine inverse x plus theta बराबर पाई बटे के दो। अब अब यहाँ देखिए थीटा बराबर हमने क्या निकाला यहाँ समीकरण दो। अब यहाँ हम समीकरण दो से लिखेंगे, यहाँ लिख लीजिए समीकरण दो से। जब समीकरण दो से लिखेंगे sine inverse x plus theta की जगह पे क्या हमारा निकला है, साइन इनवर्स रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो हम यहाँ लिख लेंगे साइन इनवर्स रूट में वन माइनस के एक्स स्क्वायर के बराबर हमारा पाई बटे के दो है।
तो ये रहा हमारे इस क्वेश्चन का आंसर।
आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
नहीं आ रहा था वो देख लीजिए, अब इसको लगाइए और जिन लोगों को आ गया है वो भी मैच करा लें अपना क्वेश्चन। चलिए आइए अब अगला क्वेश्चन को देखते हैं।
तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन ले लिए हैं। यदि sine inverse x plus sine inverse y plus sine inverse z बराबर पाई, तो सिद्ध कीजिए कि x रूट में one minus x square plus y root में one minus y square plus z root में one minus z z square के बराबर two x into y into z हमारा दिया हुआ। अब इसको हल करेंगे। जब इसका, इसको हल करेंगे तो सबसे पहले हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है साइन इनवर्स एक्स, इसको हम कुछ ना कुछ मान लेते हैं। तो चलिए इसको मान लेते हैं, साइन इनवर्स या साइन इनवर्स एक्स बराबर हम ए मान लेते हैं। यहाँ लिख लेंगे माना साइन इनवर्स ए बराबर, तो हमारा हो जाएगा साइन ए बराबर एक्स हो जाएगा। अब इसी तरह साइन इनवर्स वाई बराबर हम बी मान लेते हैं, तो हमारा बी बराबर हो जाएगा, तो हमारा साइन बी बराबर हो जाएगा वाई। तो इसी तरह हम साइन इनवर्स जेड बराबर मानेंगे सी, तो हम साइन सी बराबर हमारा हो जाएगा जेड। हम इसको अब पुट कर लिए। अब हमारा क्वेश्चन क्या दिया है, अब क्वेश्चन को उतार लेते हैं। एक्स रूट में one minus x square plus y one minus y square root में है प्लस जेड रूट में वन माइनस जेड स्क्वायर, ये दिया हुआ है। हम इसको एल एच एस से लेंगे। जब इसको हल करेंगे, अब x बराबर हमने क्या निकाला है साइन ए, तब यहाँ पुट कर देंगे साइन ए रूट में वन माइनस साइन स्क्वायर लगा है तो हम यहाँ स्क्वायर लगा देंगे साइन स्क्वायर ए। अब प्लस फिर लगा देंगे y की जगह पर हमने निकाला है साइन बी। अब रूट में वन माइनस साइन, अब यहाँ भी स्क्वायर लगा है तो यहाँ लगा देंगे sine square B plus z की जगह पे हम साइन सी रूट में one minus sine square C, ये हम लिख लिए। अब इसको हम जानते हैं one minus cos square A बराबर होता है one minus sine square A, ये हमारा फार्मूला होता है। अब इसको हम वन माइनस साइन स्क्वायर की जगह पे पुट कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा साइन ए रूट में cos square A plus sine B root में हो जाएगा cos square B plus sine C root में कॉस स्क्वायर सी, ये हो जाएगा। अब हम इसको जब हम कॉस स्क्वायर ए को बाहर लेंगे रूट से तो हमारा हो जाएगा ए इंटू कॉस ए। कॉस को हम बाहर इसलिए ले लिए क्योंकि ये कॉस स्क्वायर दो बार लिखा हुआ है, वर्ग है, इसीलिए हम एक को निकाल लेंगे तो हमारा हो जाएगा कॉस ए। तब इसी तरह हम इसको लेंगे साइन बी, अब इसको भी इसी तरह बाहर लेंगे तो कॉस बी हो जाएगा प्लस साइन सी, अब इसको भी कॉस को जब बाहर निकालेंगे कॉस सी हो जाएगा। अब यहाँ हम दो से गुणा और दो से भाग करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा दो, यहाँ भी दो हो जाएगा, यहाँ भी दो हो जाएगा। तो हम इसको बाहर एक बटे के दो ले लेते हैं। जब इसको लिख लेंगे तो हमारा हो जाएगा two sine A into cos A. चूँकि हम एक फार्मूला जानते हैं साइन टू ए बराबर हमारा होता है two sine A into cos A, ये हमारा होता है। यहीं पर ये देखिए ये मिल रहा है, तो हम इसके जगह पे साइन टू ए को रख देंगे। तो चलिए रख लेते हैं, एक बटे के दो साइन टू ए प्लस, इसी तरह इसको भी कर लेंगे साइन टू बी प्लस, इसको भी इसी तरह साइन टू सी, ये हम लिख लिए। अब यहाँ हम क्या करेंगे, हम इसको सर्वसामिका से जब इसको हल करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा एक बटे के दो four sine A into cos B into cos, sorry यहाँ साइन रहेगा, sine A into sine B into sine C, ये हो जाएगा। तो हम यहाँ लिख लेते हैं सर्वसामिका से, कहाँ से आया, सर्वसामिका से। यहाँ पर आप लोग जरूर याद करना कि कैसे आया। अब यहाँ देखिए दो से दो कट जाएगा तो ये दो बार में जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा two sine A into sine B into sine C, ये हो गया। अब हमने साइन ए बराबर क्या निकाला था, तो हमारा हो जाएगा two sine A into sine B into sine C. ये कहाँ से आया? सर्वसामिका से आया है। तो हम इसको साइन ए बराबर हमने क्या निकाला था, यहाँ देखिए साइन ए बराबर हमने साइन ए बराबर हमने एक्स निकाला, साइन बी बराबर वाई निकाला। तो यहाँ हम पुट कर देंगे two x into y into z, यानी टू एक्स वाई जेड। तो यह ये देखिए हमारा राइट हैंड के बराबर आ चुका है। अब यहाँ हम लिख सकते हैं अतः एल एच एस बराबर आर एच एस है। तो हमारा ये प्रूफ हो चुका है। तो हमारा ये प्रूफ हो चुका है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलिए आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन ले लिए हैं। अठारहवां नंबर हमारा क्या कहता है, फलन को निम्नतम रूप में लिखिए, यानी tan inverse cos x minus sine x के बटे cos x plus sine x. ये हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको हल करेंगे। इसको हल करने से पहले हम इसमें कॉस एक्स से अंश व हर में भाग देंगे तो हमारे एक सूत्र में बदल जाएगा। कैसे? अंश व हर में कॉस एक्स से भाग देने पर हमने ये लिख लिया है। अब इसको जब अंश व हर से जब भाग देंगे तो ये हमारा हो जाएगा कॉस एक्स बटे cos x minus sine x बटे के कॉस एक्स के बटे में कॉस एक्स बटे के cos x plus sine x बटे के कॉस एक्स। ये लिख लिए हम। जब इस इसके आगे हल करेंगे तो ये देखिए कॉस एक्स बटे कॉस एक्स से कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, और साइन एक्स बटे कॉस एक्स बराबर हमारा होता है टेन एक्स। तो हम इसको लिख लेंगे, ये बचेगा वन माइनस के टेन एक्स के बटे one plus tan x tan inverse. चूँकि हम जानते हैं टेन ए माइनस बी बराबर हमारा सूत्र होता है Tan A minus tan B के बटे one plus tan A into tan B, ये हमारा है। अब देखिए इसी, इसी को ये मैच कर रहा है। वन अगर यहाँ लिखेंगे टेन ए का मान है तो उसी तरह पड़ेगा, तब हम इसको लिख लेंगे टेन इनवर्स, इसको जब सूत्र में बदलेंगे टेन, टेन वन का मान होता है पाई बटे के फोर माइनस, माइनस में है और एक्स हम इसी तरह इसको लिख लेते हैं, ये रहा। अब टेन इनवर्स और टेन से टेन इनवर्स टेन है तो ये कट जाएगा, तो ये हमारा बचेगा,
तो बचेगा हमारा पाई बटे के फोर माइनस के एक्स। तो ये रहा हमारे इस क्वेश्चन का आंसर। अब आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लिए हैं। हमारा उन्नीसवां क्वेश्चन है, यदि साइन पाई कॉस थीटा के बराबर कॉस पाई साइन थीटा है तो सिद्ध कीजिए कि हमारा थीटा बराबर एक बटे दो साइन इनवर्स तीन बटे के चार होगा। तो आइए इसको कैसे हल करेंगे, इसको जब हल करेंगे तो हमारा क्वेश्चन दिया है साइन पाई कॉस थीटा के बराबर कॉस पाई साइन थीटा, ये दिया हुआ है। अब यहाँ हम साइन पाई कॉस थीटा के बराबर इसको हम जब साइन में चेंज करेंगे साइन, तो ये पाई बटे के दो प्लस पाई साइन थीटा हो जाएगा। कैसे, हम जानते हैं जब हम कॉस नब्बे प्लस थीटा लेते हैं तो हमें, हम जब इसको करेंगे तो ये साइन में हो जाएगा, क्योंकि कॉस नब्बे सॉरी साइन नब्बे का मान होता है पाई बटे दो। तो हम इसको जब साइन से साइन हम इसको अब काट देंगे तो ये हमारा बचेगा पाई कॉस थीटा के बराबर पाई बटे के दो प्लस पाई साइन थीटा, ये हमारा बचेगा। अब हम इसको पाई कॉस थीटा के बराबर, अब यहाँ देखिए यहाँ पाई हमारा कॉमन है तो इसको जब हम कॉमन ले लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा एक बटे के दो प्लस साइन थीटा, ये हो जाएगा। अब यहाँ देखिए हम पाई से पाई यहाँ काट देंगे तो ये हमारा बचेगा कॉस थीटा के बराबर एक बटे के दो।
हमारा बचेगा कॉस थीटा बराबर एक बटे दो प्लस साइन थीटा, ये हो जाएगा। अब यहाँ देखिए हम साइन को जब इधर ले आएंगे तो हमारा हो जाएगा cos theta minus sine theta हो जाएगा, तब ये बचेगा एक बटे दो। अब यहाँ हम दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे, यहाँ लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, जब हम दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो हमारा हो जाएगा cos square theta minus sine square theta के बराबर ये हमारा हो जाएगा एक बटे के चार हो जाएगा। अब हम इसको cos theta minus sine theta को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये वर्ग लगा हुआ है तो एक कोष्टक में लगा दिए तो ये हमारा हो जाएगा एक बटे के चार। अब यहाँ हम ए माइनस बी का whole square, A minus B का होल स्क्वायर का सूत्र लगाएंगे तो हमारा ये हो जाएगा cos square theta plus sine square theta के sine square theta minus two sine theta into cos theta ये होता है। तो ये इसके बराबर हमारा है एक बटे के चार। अब यहाँ देखिए cos square theta plus sine square theta बराबर हमारा फार्मूला होता है वन, तो इसको वन लिख लिए minus two sine theta into cos theta के बराबर वन बटे फोर, एक बटे के चार। हम इसको जब इधर ले आएंगे तो वन माइनस प्लस में है तो ये माइनस में हो जाएगा, और ये माइनस में है तो इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, two two sine theta into cos theta ये हो जाएगा। तो हम जब इसको लेंगे तो ये हमारा चार बार में जाएगा और ये हमारा वन, जब इसको हम एलसीएम लेंगे चार आएगा, चार को जब हम वन से गुणा करेंगे तो फोर आएगा, अब चार से चार कट जाएगा तो वन बचेगा, यानी चार माइनस वन के बटे चार बराबर साइन टू थीटा बराबर हम जानते हैं साइन टू थीटा बराबर हमारा होता two sine theta into cos theta, ये हमारा सूत्र होता है। तो हम इसके जगह पे साइन टू थीटा लिख लेते हैं, तो हम ये लिख लिए साइन टू थीटा। अब यहाँ देखिए ये हमारा बचेगा तीन बटे के चार बराबर साइन टू थीटा। अब यहाँ देखिए साइन को हम जब इधर ले आएंगे तो ये हमारा हो जाएगा टू थीटा बराबर, जब हम साइन को इसकी तरफ ले आएंगे तो साइन से हमारा साइन इनवर्स हो जाएगा, ये तीन बटे के चार दिया हुआ है।
अब टू को जब हम इधर ले आएंगे तो ये हमारा बटे में हो जाएगा, थीटा बराबर एक बटे के टू साइन इनवर्स तीन बटे के चार, ये हो जाएगा। अगर ये बटे में होता तो ये गुणे में, इसको जब इधर लाते तो ये गुणे में हो जाता, लेकिन ये बटे में नहीं है, जब इसको इधर लाएंगे तो ये बटे में हो जाएगा। तो ये थीटा बराबर हम, हमें निकालना था तो हम निकाल लिए हैं। थीटा बराबर हमारा आया है एक बटे दो साइन इनवर्स तीन बटे के चार। ये रहा हमारे इस क्वेश्चन का आंसर। तो अब आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है, बीसवां नंबर, सिद्ध, हमें सिद्ध करना है tan inverse A minus B बटे में one plus A B plus tan inverse B minus C के बटे में one plus B C plus tan inverse C के बराबर टेन इनवर्स ए। तो हमें इसे सिद्ध करना है, तो हल करेंगे हम। सबसे पहले हमारा एक फार्मूला होता है टेन ए माइनस बी के बराबर tan inverse A minus tan B के बटे में one plus tan A into tan B, ये फार्मूला होता है। तो हम इसमें सिद्ध करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा tan A inverse minus tan inverse B plus tan inverse B minus tan inverse C plus tan inverse C. हम ये एल एच एस से ज्ञात कर रहे हैं। अब यहाँ देखिए minus tan inverse B plus tan inverse B से ये कट जाएगा। अब यहाँ minus tan inverse C plus tan inverse C से ये कट जाएगा, तो हमारा बचेगा टेन इनवर्स ए। ये रहा हमारे इस क्वेश्चन का आंसर, यानी हमारा जो आर एच एस दिया था वो हमारा प्रूफ हो गया। यानी अतः लिख सकते हैं अतः एल एच एस बराबर हमारा आर एच एस है, ये प्रूफ हो गया है।
आई होप आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अगर थोड़ा सा भी फ़ायदा हुआ हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह के वीडियो लाता रहता हूँ। वीडियो को अपने व्हाट्सएप Facebook में ज़रूर शेयर करिए ताकि उन स्टूडेंट को फ़ायदा हो जिन्हें कोचिंग की सुविधा नहीं है। तो अब चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए studyadvanceguru के साथ। To take care and good bye. जय हिंद, जय भारत।